सभी को नमस्कार। आज हम कक्षा दस की जो यूनिट नंबर ग्यारह है समरूपता, उसमें कुछ प्रमेय हैं वो हम हल करते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। फिर उनके बाद में हम उन पर आधारित एग्जाम क्वेश्चन भी करेंगे, एग्जाम्पल भी करेंगे। तो सबसे पहले यदि हम उन प्रमेय को अच्छी तरह से जान पाएंगे तो ही हम आगे के क्वेश्चन है वो कर पाएंगे। तो पहले उस प्रमेय को हम यहाँ पर हल करते हैं। तो हमारी प्रमेय है 11.1, समरूपता में पढ़ रहे हैं हम, 11.1 की प्रमेय है, उसको हम थेल्स प्रमेय भी बोलते हैं, जैसा कि हमने मैंने बोर्ड पर लिखा है थेल्स प्रमेय। उस प्रमेय का कथन क्या है, यानी वो प्रमेय क्या है, थेल्स प्रमेय के नाम से जानते हैं उसको, आधारभूत समानुपातिक प्रमेय के नाम से भी उसको हम जानते हैं। कथन क्या है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दोनों भुजाओं को काटते हुए वह त्रिभुज की अन्य दोनों भुजाओं को काटेगी। जैसे कि चित्र से हम समझेंगे, ऐसा कह रखा हमें एक त्रिभुज है और एक त्रिभुज में ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। ये त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में किसी भुजा के समांतर, मान लीजिए किसी भुजा के समांतर ये भुजा है, बी सी के समांतर एक डी ई रेखा लेते हैं, किसी भुजा के समांतर वो अन्य दोनों भुजाओं को काटते हुए, कौन सी दोनों भुजाओं को काट रही है वो, ए बी व ए सी को काटते हुए, अन्य दोनों भुजाओं को काटते हुए इन दोनों भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। ये हमें इस कथन में सिद्ध करना है क्या कि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर, जैसे डी ई है वो किसके समांतर है, बी सी के समांतर है, और वो अन्य दोनों भुजाओं को ए बी व ए सी को काटते हुए इन दोनों भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। तो पहले जब से हम शुरुआत करते हैं प्रश्न की, तो शुरुआत किस प्रकार से करेंगे, तो ध्यान से समझना। हमें पहले लिखेंगे कि दिया क्या गया है हमें प्रश्न में। हमें दिया गया है कि एक त्रिभुज एबीसी, एबीसी में बीसी के समांतर डीई रेखा है। त्रिभुज एबीसी में बीसी समांतर डीई, जो, जो भुजा ए बी व ए सी को डी व ई बिंदु पर काटती है, बिंदु पर क्या करती है, काटती है। ये तो इसमें जो दिया गया है हमें प्रश्न में क्या कह रखा है वो हमने लिख लिया। अब इसमें सिद्ध क्या करना है, आपने समझा होगा प्रमेय को सिद्ध करना है इसमें कि हमें कह रखा है कि ये समान दोनों भुजाओं का अनुपात है वो क्या आना चाहिए, समान आना चाहिए। कैसे कि ए डी बटे डी बी बराबर ए ई बटे ई सी, यानी इन दोनों भुजाओं का अनुपात है वो हमारे पास क्या आना चाहिए, समान। तो ये हमें इसमें प्रूफ करना है। अब ध्यान से समझना, हमें इसके आगे हम शुरुआत करते हैं तो दो कथन लिख लिए। अब इसमें हम रचना से इसकी शुरुआत करेंगे प्रश्न में कि पहले इसमें रचना करेंगे कि रचना क्या होगी, तो ध्यान देना।
ध्यान समझिएगा, इसमें कह रखा है कि सबसे पहले जो ए बी भुजा है, ए बी भुजा में ई से मैं इस पर क्या डालता हूँ, एक लंब डालता हूँ एफ, इसको मैंने दे दिया एफ, और डी से ए सी भुजा पर मैंने लंब डाल दिया इसमें जी। एक तो ये हो गया, डी जी लंब है वो किस पर हो गया, ए सी भुजा पर, और ए बी भुजा पर लंब क्या हो गया, ई एफ है वो लंब हो गया। इसी प्रकार अब हम क्या करेंगे, बी को किसी मिला देंगे, ई से मिला देंगे, और सी को किसी मिला दिया, डी से मिला दिया। रचना से हमने ये काम किया है। पहला काम क्या किया, यहाँ पर ए बी पर ई एफ लंब डाल दिया, इसी प्रकार ए सी पर डी जी लंब है वो डाल दिया हमने। और दूसरा काम किया हमने, बी को ए से मिला दिया और सी को किसे मिला दिया, डी से मिला दिया। यहाँ पर जो लिखा है इसमें किया है वो यहाँ पर लिखेंगे। तो सबसे पहले देखो, बी को ई से तथा सी को डी से मिलाया। और दूसरा पॉइंट क्या रहेगा, ई एफ है वो लंब किस पर है, ई एफ लंब है ए बी पर तथा डी जी लंब है वो किस पर रहेगा, ए सी पर। ई एफ लंबवत है ए बी पर आ गया और डी जी लंबवत है वो किस पर आ गया, ए सी पर आ गया। ठीक है, अभी हम यहाँ से शुरुआत करेंगे इस प्रश्न में उपपत्ति से। सबसे पहले ध्यान देना, हमने यहाँ पर एक प्रमेय पढ़ी होगी, पहले की क्लास में पढ़ा था, नाइन्थ क्लास में भी एक प्रमेय थी हमारे पास कि यदि इस प्रकार की कोई आकृति, चतुर्भुज की आकृति आती है और उसमें कह रखा है कि दोनों भुजाएं हैं वो एक ही आधार पर, दो त्रिभुज हैं वो किस पर हो, एक ही आधार पर हो। देखो ध्यान देना, आप इसको देखोगे बी डी ई और सी डी ई है, दोनों का क्या है, एक ही आधार। यदि दोनों का एक ही आधार है तो दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल भी क्या रहेगा, यहाँ पर बराबर रहेगा। दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल रहेगा यहाँ पर बराबर। कैसे, तो देख ध्यान देना, क्या लिखोगे, त्रिभुज त्रिभुज बी डी ई तथा त्रिभुज सी डी ई दोनों एक ही आधार एक ही आधार डी ई पर स्थित है। अतः दोनों त्रिभुज कौन कौन सा हो गया, बी डी ई तथा सी डी दोनों एक ही आधार पर, आधार कौन सा हो गया, डी ई पर स्थित है। अतः इन दोनों का क्षेत्रफल क्या रहेगा, बराबर रहेगा। अतः दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल बराबर रहेगा। तो हम लिखेंगे एरिया ऑफ त्रिभुज बी डी ई बराबर एरिया ऑफ त्रिभुज सी डी ई। इसको समीकरण एक देते हैं हम। यहाँ पर समीकरण एक हो गया। क्या आया था हमारे पास कि दोनों का क्षेत्रफल है वो क्या रहेगा यहाँ पर बराबर। अब चलते हैं यहाँ पर, ध्यान देना, हमने देखो रचना से क्या किया था, ई पर क्या डाला था, ई एफ लंब है वो किस पर डाला था, ए बी पर। तो ध्यान देना, अब आप यहाँ पर देखोगे कि ई एफ है वो त्रिभुज किस में बन रहा है, ए डी ई, और बी डी ई का दोनों का आधार कितना है, ए बी। यहाँ पर लिखेंगे त्रिभुज ए डी ई तथा त्रिभुज बी डी ई दोनों का एक ही आधार ए बी है। दोनों का एक ही आधार क्या है यहाँ पर, ए बी है, ए बी है। तो ध्यान देना, तो ये जो लंब है वो दोनों पर क्या रहेगा, उभयनिष्ठ रहेगा। कौन सा लंब रहेगा, ई एफ है वो दोनों में क्या रहेगा, त्रिभुज में लंब है उभयनिष्ठ रहेगा। तो यहाँ पर हम दोनों का क्या निकालेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे, और दोनों का क्षेत्रफल का क्या लेंगे, अनुपात लेंगे। तो ध्यान देना कौन कौन सा क्षेत्रफल का अनुपात, पहले लेंगे त्रिभुज ए डी ई के क्षेत्रफल का अनुपात, दूसरा लेंगे त्रिभुज बी डी ई के क्षेत्रफल का अनुपात। सेम काम हम इस भुजा वाले पर करेंगे। इस भुजा पर भी दो त्रिभुज बन रहे हैं, ए डी ई और दूसरा बन रहा है सी डी ई, ये भी समान रहेगा। वो इस पर लंब कौन सा रहेगा, डी जी है। ठीक है, आधार ए बी है तथा ई एफ लंब है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं, इसमें लिखेंगे एरिया ऑफ त्रिभुज ए डी ई बटे एरिया ऑफ त्रिभुज बी डी ई बराबर। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल हम सभी जानते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है हमारे पता है कि एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई होता है। तो एक बटा दो आधार हम देखेंगे, त्रिभुज ए डी ई का आधार क्या हो गया, ए डी, ए डी आ गया, और ऊंचाई है वो कितनी होगी, ई एफ हो गई, बटे एक बटे दो गुणा इसका आधार कितना हो गया, बी डी हो गया, और इसकी ऊंचाई भी कितनी हो गई है, बी डी सेम रहेगा, ई एफ रहेगा। तो देखो बेटा एक बटा दो से एक बटा दो कैंसिल जाएगा, ई एफ से ई एफ कैंसिल जाएगा, तो हमारे पास मान आएगा ए डी बटा बी डी। इसको दो समीकरण नंबर दो। ये पहला समीकरण आ गया, ये आ गया समीकरण नंबर दो। सेम काम किसके लिए अभी मैंने बताया था, सेम काम किस लिए करेंगे, एसी भुजा पर बनने वाले त्रिभुजों पर। तो हम लिखेंगे त्रिभुज ए डी ई तथा त्रिभुज सी डी ई ए डी ई और त्रिभुज है सी डी ई, दोनों का आधार कितना है ए सी, दोनों एक ही आधार ए सी पर है, और तथा इसका लंब कितना है, लंब हो जाएगा डी जी, लंब क्या है इसका डी जी लंब है। सेम काम करना है इसमें भी, क्या लेंगे एरिया ऑफ त्रिभुज ए डी ई बटे एरिया ऑफ त्रिभुज सी डी ई। कौन कौन सा लिया, एक तो ये ऊपर वाला त्रिभुज लिया और एक इसका भाग ले लिया, ठीक है, ए डी ई और एक लिया सी डी ई। इसमें इधर वाले में कौन सा लिया था हमने, ए डी ई और बी डी ई, यानी आप ये देखोगे ये तो दोनों में समान आ रहा है, उभयनिष्ठ आ गया, बात यहाँ पर आ रही है। तो ध्यान देना वही सेम लिखेंगे, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई। तो ए डी में आधार कितना हुआ ए ई, ए डी में आधार कितना है ए ई, और ऊंचाई कितनी है इसकी डी जी। और आप यहाँ पर देखना हमने क्या लिखा है, ए के आधार ए बी और यहाँ पर लिखा है ए के आधार ए सी, मतलब दोनों त्रिभुज है वो आधार एक है, लेकिन मतलब एक ही रेखा पर बने हुए हैं ए सी पर, लेकिन ये अलग अलग रूपों में है, तो इसलिए हम अलग अलग ले रहे हैं। यहाँ पर तो ले रहे हैं ए ई और यहाँ पर ले रहे हैं ई सी, ये जरूर ध्यान देना आपको, ठीक है। सेम काम लिखेंगे, एक बटा दो गुणा कौन सा ले रहे हैं C D E, C D E में कौन सा रहेगा सी ई, सी ई तो आधार रह गया और ऊंचाई कितनी रहेगी डी जी, याद आएगा। और यहाँ पर थोड़ा सा आप बदल के इसको ये भी लिख सकते हो, तो दोनों का मतलब दोनों के जो भुजा है वो समान आधार तो ये एक ही रहेगा, या फिर आप इसको लिख सकते हो कि इसका आधार ए ही है, इसका आधार ए सी है, दोनों एक ही रेखा ए सी पर स्थित है, इस तरह भी इसको हम लिख सकते हैं। एक बटा दो से एक बटा दो कैंसिल हो जाएगा, डी जी से डी जी, तो क्या आएगा ए ई बटा सी ई, यह आ जाएगा ए ई बटा ई, इसको दे दें समीकरण नंबर तीन। अब आप देखोगे ध्यान से हमारे पास तीन समीकरण आ गए, एक, दो और तीन। इन तीनों समीकरणों से हम यहाँ पर देखेंगे तो देखो भाई एरिया बी डी ई बराबर एरिया सी डी ई आ रहा है। देखो यदि हम एरिया बी डी ई की जगह हम रख दें एरिया सी डी, तो क्या ये समान बन जाएगा, क्योंकि ऊपर वाला तो दोनों में समान ही आ रहा है। तो यहाँ पर देखो समीकरण है एक व दो से, समीकरण एक व दो से मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ एरिया त्रिभुज ए डी ई बटे क्या लिख रहा हूँ बी डी ई, इस एरिया बी डी की जगह रख दिया हमने एरिया सी डी ई, तो एरिया त्रिभुज सी डी ई बराबर ये बनेगा ए डी बटा बी डी, ये तो सेम ही रहेगा इधर वाला, इसको दो समीकरण नंबर चार। अब आप देखो भाई समीकरण तीन व चार को आप ध्यान से देखोगे ना तो देखो एरिया ए डी ई, यहाँ पर भी एरिया ए डी ई आ रहा है, यहाँ पर एरिया सी डी ई, यहाँ पर भी एरिया सी डी आ रहा है, यानी ये दोनों मान बराबर हैं। अगर ये दोनों मान बराबर हैं तो इनके सामने वाले मान भी क्या रहेंगे, बराबर रहेंगे। अतः क्या लिखोगे, समीकरण तीन व चार से, तो हमारे पास आ जाएगा ए डी बटा बी डी बराबर ए ई बटा सी। यही हमें इसमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो ये आ जाएगा हेंस प्रूफ, यानी कि इस प्रमेय को हम, ये जो आया है इसमें अनु, इसको हम बोलेंगे समानुपातिक प्रमेय, थेल्स प्रमेय के नाम से भी हम इसको जानते हैं, इसलिए मैंने इसका नाम लिखा थेल्स प्रमेय या समानुपातिक प्रमेय। अब जो आने वाले आगे वाले जो जितने भी प्रश्न आएंगे वो इसी प्रमेय पर आधारित हैं। तो ये प्रमेय बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसी प्रमेय को आप अच्छी तरीके से पढ़ें, बार बार निकालें। यदि ये हमें समझ में आ रही है या ये कथन अच्छी तरह से हमें ध्यान है तो हम ये कब लगेगा, जब ये समांतर होंगे। ये जब ध्यान देना, ये क्या होगा, बीसी समांतर क्या होना चाहिए, डीई होना चाहिए। यदि ये समांतर है तभी हम ये प्रमेय लगा सकते हैं। तो ये इसके बाद में हम एक प्रमेय और करेंगे आगे और फिर इन पर आधारित है वो क्वेश्चन करेंगे। तब तक के लिए आप इसको अच्छे तरीके से निकालिए, पढ़िए, ध्यान से पढ़िए।